Good morning student of class third. Today we are going to start lesson number three in Hindi and the chapter name is अनचाहे मेहमान। आइए पाठ शुरू करते हैं। यह कहानी गोपाल नाम के एक व्यक्ति की है जो किशनपुर गांव में रहता था। गोपाल बहुत ही गरीब था, लेकिन उसका स्वभाव बहुत ही उदार और धार्मिक था। उदार का अर्थ होता है स्टूडेंट्स दयालु, और धार्मिक का अर्थ होता है जो भगवान को बहुत मानता हो। उसकी एक आदत थी कि वह जब भी राह में किसी साधु महात्मा को देखता तो उन्हें प्रणाम करता और अपने घर जाकर उनसे भोजन करने का निवेदन करता। उसकी इस आदत से उसकी पत्नी मालती बहुत ही ज़्यादा परेशान रहती, फिर भी पति की आज्ञा मानना उसका धर्म था। आए दिन कोई ना कोई साधु महात्मा आते रहते। घर का सारा काम करने के बाद दोपहर को मालती जब आराम करने बैठती तो कोई ना कोई आ जाता और उसे फिर से उस तपती गर्मी में भोजन तैयार करना पड़ता। एक बार किशन ने तीन साधुओं को अपने घर भेजा। साधु जैसे ही द्वार पर पहुँचे, मालती ने उन्हें देखते ही अंदाज़ा लगा लिया कि एक साधु कितनी पूड़ियाँ खाने वाला है। साधुओं को बैठने के लिए कहकर मालती अंदर रसोई में चली गई और पानी लेकर आई। मालती के अंदर जाते ही साधुओं ने देखा कि एक कोने में एक पूजा की थाली जिसमें कुछ फूल, रोली और अक्षत पड़े हैं, साथ में एक ओखल और मूसल भी रखी हुई है। मालती के वापस आने पर साधुओं ने उससे पूछा कि देवी, यह ओखल मूसल और यह पूजा की थाल यहाँ क्यों रखी है? मालती ने उन्हें उत्तर दिया कि ये ओखल मूसल मेरे पति के कुल देवता हैं और मेरे पति जो भी साधु महात्मा भोजन पर आते हैं उन्हें इस मूसल से मारकर उनके रक्त से इसकी पूजा करते हैं। यह मूसल साल में एक बार किसी का रक्त मांगती है, तो जब आप भोजन कर लेंगे और मेरे पति आएंगे तो आप में से किसी एक को इस मूसल से मारकर वह रक्त इस मूसल को चढ़ाएंगे। इतना सुनते ही साधु महात्मा वहाँ से भाग चले। उन्हें स्वादिष्ट पूड़ी और खीर की जगह अपनी मौत सामने दिखाई देने लगी। बाहर जाते हुए उन्हें गोपाल दिखा। गोपाल ने उनसे कहा, अरे रुकिए, आप लोग कहाँ जा रहे हैं, भोजन करके जाइए। उन गोपाल ने मालती से पूछा कि साधु महात्मा लोग क्यों चले गए? तो मालती ने उत्तर दिया कि वे मूसल मांग रहे थे, मैंने नहीं दिया तो वो गुस्सा होकर चले गए। गोपाल ने कहा कि तुमने उन्हें मूसल क्यों नहीं दे दिया, तुम्हें उन्हें मूसल दे देना चाहिए था। मालती को हंसी आ रही थी लेकिन वह गंभीर बनी रही। उसके बाद गोपाल हाथ में मूसल लेकर तीनों साधुओं के पीछे दौड़ा दौड़ा गया और कहा, रुकिए रुकिए, ठहरिए और मैं आ रहा हूँ। इतना सुनते ही साधु और तेज़ी से भागने लगे और इतना होने के बाद गोपाल के घर कोई भी साधु भोजन पर नहीं आया और मालती की तरकीब काम आ गई। तो स्टूडेंट्स, हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें ज़रूरत से ज़्यादा सीधा नहीं होना चाहिए। अगर हम ऐसे होंगे तो लोग हमारा अनुचित लाभ उठाएंगे। आइए इस पाठ के कुछ कठिन शब्दों पर चर्चा कर लेते हैं। कठिन शब्द हैं किशनपुर, गरीब, स्वभाव, धार्मिक, साधु, महात्मा, आग्रह, स्वादिष्ट, भोजन और आश्चर्य। इसी प्रकार और भी कठिन शब्द आप इस पाठ से ढूंढ सकते हैं। आइए अब शब्दार्थ पर चर्चा कर लेते हैं। शब्दार्थ हैं स्वभाव। स्वभाव का अर्थ होता है आदत। उदार। उदार का अर्थ होता है दयालु। राह। राह का अर्थ होता है रास्ता। आग्रह। आग्रह का अर्थ होता है निवेदन। शीतल। शीतल का अर्थ होता है ठंडा। स्वादिष्ट। स्वादिष्ट का अर्थ होता है जायकेदार। दृष्टि। दृष्टि का अर्थ होता है नज़र। रक्त। रक्त का अर्थ होता है खून। स्टूडेंट, अब हम इस पाठ में आए हुए कुछ प्रश्न उत्तर पर चर्चा कर लेते हैं। प्रश्न एक है, गोपाल कहाँ रहता था? गोपाल किशनपुर गांव में रहता था। स्टूडेंट, इसके साथ ही मैं आपको एक और एडिशनल क्वेश्चन बताना चाहूँगी। वह प्रश्न इस तरह है कि गोपाल का स्वभाव कैसा था? गोपाल एक बहुत ही उदार और धार्मिक स्वभाव का व्यक्ति था। ठीक है, इसका उत्तर यह होगा। दूसरा प्रश्न है, मालती गोपाल की किस आदत से परेशान थी? इसका उत्तर होगा, मालती गोपाल की इस आदत से परेशान थी कि वह आए दिन किसी न किसी साधु महात्मा को घर पर भोजन के लिए भेज दिया करता था। तीसरा प्रश्न है, साधु गोपाल के पड़ोसी से क्या पूछ रहे थे? इसका उत्तर होगा, साधु गोपाल के पड़ोसी से पूछ रहे थे कि गोपाल का घर कौन सा है। चौथा प्रश्न है, साधुओं ने गोपाल के घर में कोने में क्या रखा हुआ देखा? इसका उत्तर होगा, साधुओं ने गोपाल के घर में कोने में एक पूजा की थाल रखी हुई देखी, जिसमें कुछ फूल, अक्षत और रोली थे और साथ में एक और ओखल और मूसल भी देखा। मालती ने ओखल और मूसल के बारे में साधुओं को क्या बताया? इसका उत्तर होगा, मालती ने ओखली और मूसल के बारे में साधुओं को बताया कि यह ओखली और मूसल मेरे पति के कुल देवता हैं और यह साल में किसी एक व्यक्ति का रक्त मांगते हैं। जब मेरे पति आएंगे तो आप में से किसी एक को मारकर उसका रक्त इस मूसल को चढ़ा देंगे। आइए स्टूडेंट्स, अब हम खाली स्थान पर चर्चा कर लेते हैं। पहला है, गोपाल एक डैश व्यक्ति था, तो गोपाल एक धार्मिक व्यक्ति था। गोपाल का स्वभाव बहुत कैसा था? गोपाल बहुत ही उदार स्वभाव का व्यक्ति था। तीसरा है, गोपाल ने तीन डैश को खाने पर बुलाया। आप सभी जानते हैं तीन वो कौन लोग थे? साधु महात्मा को खाने पर बुलाया। गोपाल हाथ में डैश लेकर साधुओं को की ओर दौड़ रहा था। क्या चीज़ हाथ में लेकर वह दौड़ रहा था? कहानी के अंत में मूसल। इस तरह आप इसे खुद भी हल कर सकते हैं। पाठ के अनुसार पाठ को पढ़ेंगे और उसमें से शब्दों को छांट कर आप इसमें भरेंगे। अब हम देखेंगे स्टूडेंट इस इस पाठ में बहुत से मुहावरों का भी प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ चित्र बने हुए हैं। जब हम इन शब्दों और चित्रों का मिलान करेंगे तो हमें एक मुहावरा मिलेगा। तो आइए हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले लिखा है काठ का, तो हम इसे तीसरे विकल्प से मिलाएंगे जो कि उल्लू बना हुआ है, तो मुहावरा बनेगा काठ का उल्लू। उसके बाद ईद का, दूसरा लिखा है ईद का, आपको दिख रहा होगा दूसरे विकल्प की जो चौथे नंबर पे एक चांद बना हुआ है, ईद का चांद। आप सभी जानते होंगे ईद का चांद एक मुहावरा होता है। उसके बाद बना है तीसरे नंबर पे आँखों का। अब आप देख रहे हैं सबसे ऊपर क्या बना हुआ है, क नंबर पे तारा। तो क्या होता है, आँखों का तारा, ये क्या है, एक मुहावरा है। उसके बाद लिखा है चौथे नंबर पे अंधे की। आप दूसरा विकल्प देख रहे हैं, एक लाठी बनी हुई है, तो ये मुहावरा क्या बनता है, अंधे की लाठी। इस तरह हमने चार मुहावरे बना लिए। अब आइए स्टूडेंट, ये एक रचनात्मक कार्य है और यह आपका होमवर्क है, होम असाइनमेंट है, बहुत ही इजी है, आप इसे तुरंत समझ जाएंगे। भोजन सामग्री, आपके घर में भोजन सामग्री होती है, जैसा कि हमने देखा कि इस चैप्टर में जो मालती है वो भोजन बनाकर उन साधुओं को खिलाती है, जैसे स्वादिष्ट खीर पूड़ी। तो आपको ये बताना है कि आपके घर की रसोई घर में कौन-कौन से खाद्य सामग्रियां होती हैं, उनका नाम आपको यहाँ पर लिखना है, कुछ वस्तुएं। इसके लिए आप अपनी माताजी की सहायता ले सकते हैं और सहायता के बाद आप इसमें छः वस्तुओं के नाम वस्तुओं के नाम आपको भरने हैं। एज उदाहरण के लिए मैं आपको बता दूं, जो खाद्य सामग्री की वस्तुएं होती हैं जैसे आटा, चावल, दाल, चीनी, मसाले, जो भी आप अपनी माताजी से पूछकर खाद्य सामग्री के नाम इसमें लिख लेंगे। तो स्टूडेंट, और आज का होमवर्क है कि आप इस पाठ को अच्छे से दोबारा पढ़ेंगे, कठिन शब्दों को रेखांकित करेंगे, शब्द अर्थ को याद करेंगे, सारे अभ्यास जो भी दिए हुए हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति, सही मिलान कीजिए, किसने किससे कहा, बहुविकल्पी प्रश्न, सब कुछ आप अपनी किताब में भर लेंगे। आज के लिए बस इतना ही। That's all for today. Thank you class.